This is Abhishek Sinha. देखिए, इससे पहले वाले जो आज मतलब वीडियो दिए थे सुबह में या एक वीडियो दिए थे तो हमको लगता है कि उसमें कुछ कुछ ऐड ऑन करने का ज़रूरत है। आ, क्योंकि ये वीडियो अगर आप यूनानी ईरानी वाला अगर देख रहे हैं तो इसमें थोड़ा सा हम कंप्लीट कर देते हैं, ठीक है? तो ये वीडियो के माध्यम से आपका चीज़ें कॉन्सेप्ट और भी क्लियर हो जाएगा और भी चीज़ें आपका कंप्लीट हो जाएगा। ये जो चैप्टर है इसको कंप्लीट रूप से समाप्त ही कर देते हैं, फिर एक नया वीडियो लाएँगे जो चंद्रगुप्त मौर्य पे होगा, ठीक? तो हम इससे पहले देख रहे थे कि जो हमारा मतलब सिकंदर का जो सेना था वो भारत में एंट्री लेता है और बहुत कंफ्यूज था। कंफ्यूज तब से हो गया जब वो पोरस के साथ लड़ाई किया। क्यों पता है? क्योंकि पोरस ने युद्ध का जो मतलब युद्ध को एक्सेप्ट किया कि पोरस जो है युद्ध लड़ने के लिए हिम्मत जुटाया किससे? सिकंदर से। और पोरस ने युद्ध लड़ा भी, है ना? पोरस पोरस थोड़ा सा बहादुर था, ठीक है? और उन्होंने युद्ध को एक्सेप्ट किया किसके साथ? सिकंदर के साथ। और सिकंदर का सेना देखा कि जब हम एक छोटा सा राजा पोरस, जो कि पंजाब क्षेत्र का राजा है, वो बहुत बड़ा राजा नहीं था, छोटा सा ही है, और उससे युद्ध लड़ने में, हमको हराने में हमारे कई सैनिक मारे गए और हम लोगों का बहुत ज़्यादा दम ससर गया उसको ही हराने में। तो उससे तो दो चार पाँच गुना ज़्यादा बड़ा नाम है मगध साम्राज्य के जो राजा थे घनानंद, उसका। तो घनानंद को हराने में पता नहीं क्या क्या हो सकता है कि हम लोग हार जाएं। मतलब ये सब बातें कौन सोच रहे थे? सिकंदर के सैनिक सोच रहे थे। उनको इसी चीज़ का चिंता ससा सता रहा था कि जो पिछले 19 महीना से हम अपने क्षेत्र से बाहर आए हैं युद्ध लड़ने के लिए, कहीं ऐसा ना हो कि युद्ध लड़ने के लिए तो निकले हैं और हम सभी जने युद्ध में ही मारा जाएं। इस चीज़ का फिक्र चिंता सताने लगा किसको? सिकंदर के सेना को। और वो काफ़ी घबराने लगे किस चीज़ से? क्योंकि उसको समझ में आ गया था पोरस के साथ जब लड़ाई किए तो पोरस को तो हरा दिए वो अलग बात है, लेकिन पोरस भी अपने आप में कितना ज़्यादा मजबूत राजा था, है ना? पोरस अपने आप में एकदम स्ट्रांग था और उन्होंने डट के आक्रमण किया सिकंदर पे। वो अलग बात है कि हार गया सिकंदर से, लेकिन फिर भी उन्होंने अपना हंड्रेड परसेंट दिया, जिसके वजह से बहुत सारा सिकंदर के सिकंदर का भी सेना युद्ध स्थल पे ही मारा गया। और जो बचे कुचे सेना थे सिकंदर के, उनको ये बात का डर लगने लगा कि सिकंदर के जो दिमाग में कॉन्फिडेंस का आग जल रखा है, वो लगता है कि पूरा भारत के हर राजा को हरा ही देगा, तो कहीं ऐसा ना हो उसका कॉन्फिडेंस उस पर भारी पड़ जाए और हम लोगों पे भारी पड़ जाए। क्योंकि युद्ध के मैदान पे तो तलवार लेके उतरते हैं हम, मारा जाता है, हम सभी सैनिक लोग मारे जाते हैं। ये सिकंदर के तो शरीर पे एगो नाखून का खर्च भी नहीं आता है। तो फिर सिकंदर का कॉन्फिडेंस तो ऐसे ही हाई रहेगा। एक्चुअली युद्ध स्थान पर धरातल पर उतर के तो हमको ना लड़ना पड़ता है, तो मरते भी हम सैनिक लोग ही हैं। यही बात सैनिक लोग सोच रहा था। और उस, उसके मन में तरह तरह का सवाल उठ रही थी मगध को लेकर के, है ना। उनको लग रहा था कि भाई घनानंद इतना मजबूत राजा है, उसके बारे में इतना सुन रहे हैं भारत भारत के अलग अलग राजा के मुंह से कि घनानंद का वो बड़ाई करते थकता नहीं है और हम घनानंद को युद्ध ललकार देने जा रहे हैं। ये अपने आप में काफ़ी चुनौतीपूर्ण बातें हो गई किनके लिए, सिकंदर के सेना के लिए, कि बोला कि हिम्मत ही नहीं है कि घनानंद से लड़ जाए। मतलब उसको हिम्मत ही नहीं हो रहा है कि भाई घनानंद से लड़ जाए, वो जो कि नंद वंश का एक महान तेजस्वी वीर शासक था। ठीक है, तो हो सकता है कि अगर हम घनानंद से लड़ जाएं तो शायद हम जिंदा बचकर यूनान वापस भी ना लौट पाएं। ये सब चीज़ें सैनिक को डर लगने लगी और ये बहुत ठोस गारंटी है ही नहीं कि हम सिकंदर को कंप्लीट रूप से क्या करेंगे, आ, ये बहुत ठोस गारंटी गारंटी है ही नहीं कि सिकंदर ही कंप्लीट रूप से जीत जाएगा युद्ध, ये कोई ठोस गारंटी है ही नहीं। क्यों? क्योंकि सेना लोगों के मन में ही दुर्बलता आ गई थी, सेना लोग को ही डर लगने लगा था और सेना को ही युद्ध लड़ना था और सेना के मन में ये सब बातें उठने लगी कि शायद हम जीतेंगे या ना जीतेंगे। जब आपके मन में ये दो विचार आने लगता है ना कि हम जीतेंगे या ना जीतेंगे, तो आप डेफिनेटली हार ही जाओगे, याद रखना। मन में जहाँ प्रोबेबिलिटी दो को आ गया कि जीतेंगे या ना जीतेंगे, तो आपका हार निश्चिंत है, चाहे आप एग्जाम दे रहे हो या फिर युद्ध लड़ रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, ये दो प्रोबेबिलिटी जहाँ मन में आया तो आप निश्चिंत फेल हो जाएंगे उस क्षेत्र में। ठीक है, अगर कोई गाड़ी चला रहा है, बाइक ड्राइव कर रहा है और उसको लग गया कि आने वाला गाड़ी ना, वो उसको लग रहा है कि कहीं ठोक ना दे, तो पक्का वो गाड़ी ना आगे वाला उसको धक्का मार देगा और एक्सीडेंट ज़बरदस्त हो जाएगा। तो ये मन में वन बाई टू का प्रोबेबिलिटी लेके चलना नहीं चाहिए। ये वन बाई टू का प्रोबेबिलिटी लेके कौन चलने लगा, सिकंदर की सेना, क्योंकि वो दुर्बल होते जा रहा था और उसको लग रहा था कि सिकंदर का कॉन्फिडेंस भले ही दिमाग का बहुत हाई है और हम लोगों को एक्चुअली युद्ध स्थान स्थल पे उतर के लड़ना पड़ता है, तो कहीं हम लोग हार ना जाएं। ये सिकंदर तो, सिकंदर को तो एगो नाखून का खरोंच भी नहीं आता है, गर्दनें कटती है तो हम सैनिक भाइयों का कटता है, है ना। तो यही बात सोचता था कौन, सिकंदर का सेना। तो वो घबराने लगा, किससे, घनानंद का नाम सुनते ही, क्योंकि घनानंद अपने आप में बहुत महान शक्तिशाली शासक में से एक था। पूरा का पूरा मगध साम्राज्य जो है, अन्य पंद्रह महाजनपद जो इतना भी थे, सोलह में से एक मगध हो गया और पंद्रह बचा, तो पंद्रह पे हावी था मगध, अपने आप में इतना ज्यादा शक्तिशाली था। ठीक है, सिकंदर लाख कह रहा था कि भाई लड़ लो, क्या ही दिक्कत है, अरे हम लोग इतना जीतते आए हैं तो एक, एक युद्ध और जीत जाएंगे, है ना। अगर मगध भाई अपना हो गया तो फिर मगध का पूरा का पूरा धन दौलत सोना चांदी लोहा सब अपना हो जाएगा। सिकंदर यही सोच रहा था कि भाई किसी तरह मगध को जीत लो। सिकंदर के लाख कहने के बावजूद भी जो उसकी सेना है वो सिकंदर का एक नहीं सुन रहा था और अपने जो राजा थे सिकंदर उसको एक ही बात कहा कि अब हमको 19 महीना 20 महीना हो गया है घर से निकला हुआ, अब हमको वापस होने दीजिए घर, नहीं तो हम पागल हो जाएंगे, कितना युद्ध लड़ेंगे, घर परिवार से भी मिलने का मेरा मन करता है, सिर्फ युद्ध ही जिंदगी नहीं है ना, आ? कोई भी नौकरी आप करते हैं तो उसमें एक लिमिटेड टाइम होता है कि भाई दो महीना, तीन महीना में एक बार ज़रूर छुट्टी दिया जाता है। तो ये उन्नीस उन्नीस, बीस बीस महीना से जो जने आप हमको दूसरा दूसरा देश लेके बौख रहे हैं और हमारे कई मित्र शहीद हो चुके हैं, हमको तो हम बहुत दर्द होता है, हम चाहते हैं अपने परिवार का एक बार चेहरा ज़रूर देखें। पहले हमें अपने घर तो जाने दें एक बार, है ना? एक बार वापस होने दें यूनान और हम अपने परिवार से मिल लेंगे, जुल लेंगे, फिर हम लोग प्लानिंग करके युद्ध फिर से आक्रमण कर देंगे सिकंदर पे, कुछ नया स्ट्रेटजी के साथ आएँगे। लेकिन अभी हमको हिम्मत नहीं हो रहा है क्योंकि अभी रिसेंट में ही हमने पोरस का युद्ध लड़ा तो पोरस का युद्ध लड़ के हमको समझ में आ गया कि जितना आसान दिखता है, उतना आसान युद्ध जितना नहीं है, क्योंकि भारत के अंदर जो भी शासक हैं, वो सूरवीर, तेज, महान, प्रतापी शासक में से एक हैं, और भी जो कई शासक हैं, सब अपने आप में यूनिक हैं, शक्तिशाली हैं, ठीक है? तो सिकंदर की सेना जो है वो 327 ईसा पूर्व में मतलब बीसी कह लो भाई 327 बीसी में यूनान यूनान जो है ना, यूनान से भारत आई थी। कब आई थी? 327 बीसी में यूनान से चली थी। कहाँ के लिए? भारत के लिए। और 326 में लगभग एक साल बौखते बौखते इधर उधर घूमते घूमते 326 में पहुँच गई भारत। और 326 में जब वो भारत पहुँच गई तो एक आध साल यहाँ बिताई, युद्ध वगैरह लड़ रही थी। तो लगभग समझ लो कि महीना पे महीना बीत रहा था। और जैसे ही 325 ईसा पूर्व आता है बाबू तो वो वापस हो जाती है। समझ लो कि 327 के लास्ट महीना में आई और 326 ईसा पूर्व जो रहा है तो इसमें पूरा का पूरा बारह महीना भारत में बिता दी। उसके बाद 325 ईसा पूर्व जब आया तो उसमें वापस होने लगी। तो इतिहासकार का कहना है कि टोटल मिलाकर के लगभग ये 19 19 से 20 महीना भारत में ही गुजारती है सिकंदर की सेना। और इस प्रकार से वो पुनः यूनान वापस हो जाती है क्योंकि उनकी जो हिम्मत है वो घट जाती है। अब उसके अंदर हिम्मत बचता ही नहीं है क्योंकि वो छोटा सा राजा पंजाब का पोरस, उसको हराने में इसका दम ससड़ गया। तो वो तो बड़का अभी बचले है है ना? मोटा मोटी समझ लो कि छोटा मोटा तेलिया सांप को आप मार नहीं पा रहे हो, आगे में अजगर खड़ा है तो वो अगर आपको रौन देगा तो आपको क्या स्थिति होगा, है ना? लेकिन फिर भी सिकंदर का कॉन्फिडेंस के माथा में एकदम आग लगा हुआ था कि भाई हम जीत ही जाएँगे। और सिकंदर के जो सेना थे बाबू, सिकंदर के सेना भारत में लगभग 19 से 20 महीने रुके होंगे और फिर वापस लौट गए। जैसे ही सिकंदर वाप, जैसे ही सिकंदर जो है अपने सेने के साथ वापस लौटता है, लगभग कह लो कि सिकंदर की सेना दो भागों में बट जाता है। क्योंकि वापस लौटा तो कुछ कुछ प्लानिंग स्ट्रेटजी तो हुआ ही होगा, क्योंकि पुनः हुआ यूनान वापस लौट गया। सिकंदर का जो सपना था भारत जीतने का वो भी टूट गया। भारत ही नहीं, पूरा विश्व विजेता बनना चाहता था सिकंदर। और कह लो कि उसका जो सपना है वो कहीं ना कहीं टूटता हुआ दिखता है, क्योंकि उसके दुर्बल सैनिक, जो उसके दुर्बल सैनिक थे, उनके वजह से इसका कॉन्फिडेंस भी सिकंदर का भी डाउन हो गया। और जल सेना, सिकंदर की सेना जो है दो भागों में बट गई। पहला जल सेना, दूसरा स्थल सेना, उसको थल सेना भी कहते हैं, स्थल सेना। जल सेना जो है ना बाबू, तो जल सेना बनी किस चीज से? जल मार्ग, जो जल का जो मार्ग था, रास्ता था, तो जो भी दुश्मन देश थे, जितना भी दुश्मन देश थे, वो जल मार्ग से प्रवेश करते थे, तो जल सेना उसे दबाने का काम करती थी, नेतृत्व करती थी, ठीक है। और जल सेना का नेतृत्व कौन करते थे? नेरियाकस। कौन करते थे? नेरियाकस। क्योंकि सिकंदर की सेना दो गुट में बटी हुई थी, पहला जल सेना और दूसरा स्थल सेना। स्थल का मतलब होता है जमीन वाला मार्ग और जल का मतलब होता है जल, जहाज वहां से जो सैनिक वैनिक को लाद के लाया जाता था, फिर आक्रमण किया जाता था एक कंट्री से दूसरे कंट्री पे। तो जल सेना का जो कंप्लीट रूप से नेतृत्व करती थी वह निर्याकस करती थी। कौन करती थी? निर्याकस। वो भी सिकंदर, सिकंदर के अंदर ही काम कर रहे थे और वो जल सेना का नेतृत्व कर रहे थे। जबकि स्थल सेना, क्योंकि सिकंदर का सपना था पूरा वर्ल्ड को जीतने का, तो सिकंदर जल के माध्यम से भी दूसरे पे आक्रमण करता था और स्थल का रास्ता मिलता था तो जमीन वाला रास्ता पे भी घोड़ा से दौड़ के दूसरे पे आक्रमण करता था। तो दोनों ही मार्ग से वो आक्रमण करता था। स्थल सेना जो था जमीन वाली मार्ग से दूसरे देश प्रवेश करने का पूरा का पूरा जिम्मा रखा था स्थल क्षेत्र के सेना, और वो स्थल घोड़ा पे बैठ के ही दौड़ के घोड़ा को, मतलब समझो कि भारत से पाकिस्तान जाने के लिए हमको जमीन से जमीन चले जाएगा ना, क्योंकि दोनों जो है वो दोनों का जमीन जुड़ा हुआ है। कोई जरूरी नहीं है कि भाई हमको समुद्र के माध्यम से ही जाना पड़े पाकिस्तान, क्योंकि जमीन टू जमीन जुड़ा हुआ ही है। पंजाब का जो आपका क्षेत्र है उसके ही अंदर जाते रहोगे तो आपका आ जाएगा पंजाब, पंजाब के ही साइड में पड़ता है पाकिस्तान, है ना, दोनों सटा हुआ ही है। तो पंजाब से ट्रेन पकड़ोगे, बीस पच्चीस रुपया भाड़ा लगेगा, पहुंच जाओगे पाकिस्तान, है ना, लाहौर पहुंच जाओगे। तो मतलब जमीन से ही ना चलेगा पाकिस्तान, कोई आपको समुद्र का रास्ता तो नहीं अपनाना पड़ा ना। तो स्थल सेना भी था सिकंदर के पास, जो जमीन वाला मार्ग से दूसरे देश पहुंचता था, अटैक करता था। और स्थल सेना का नेतृत्व स्वयं सिकंदर करते थे। कौन करते थे? स्थल सेना का जो नेतृत्व था बाबू, वो सिकंदर स्वयं करते थे, जबकि जल सेना का नेतृत्व निर्याकस करता था। कोई दिक्कत यहां तक आपको कंफ्यूजन में कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। जल सेना का नेतृत्व निर्याकस स्वयं करता था, पूरा का पूरा जल सेना जितना भी थे उसका वो अध्यक्ष था। और स्थल सेना के अध्यक्ष कौन थे, नेतृत्व देखरेख कौन करते थे? सिकंदर स्वयं करते थे। और सिकंदर जो है वो जैसे ही भारत से वापस आए तो 323 जो ईसा पूर्व का समय है, वह बेबीलोन नामक एक शहर रहता है बाबू, 300, क्योंकि 25 में वो वापस आ गए थे यूनान, है ना, भारत से लौट गए थे 325 में।
327 में वो चले थे यूनान से, 326 में पहुँचे थे, फिर 325 में पुनः वापस चले गए यूनान। और कहा जाता है कि यूनान का एक शहर है जिसका नाम है बेबीलोन, बहुत फ़ेमस शहर है। और 323 ईसा पूर्व में बेबीलोन नामक शहर में सिकंदर की क्या हो गई, मृत्यु हो गई। सिकंदर सिकंदर की मृत्यु हो गई। और सोच लो कि बाबू सिकंदर मात्र 33 वर्ष का ही था और 33 ईयर्स में ही उसकी क्या हो गई, मृत्यु हो गई। और सिकंदर बहुत नाम कमाया, इतना ही कम उम्र में उन्होंने बहुत अपना नाम कमाया, बहुत नाम बना लिया, है ना। और जब सिकंदर मर जाता है तो मृत्यु के बाद जो सिकंदर का जो विश्व विजेता बनने का सपना रहता है बाबू, वो भी टूट जाता है। अगर सिकंदर के सेना दुर्बल नहीं होते ना भारत में, तो शायद आज इस विश्व विजेता के नाम में सिकंदर का एक बहुत बड़ा नाम रहता और सिकंदर पूरा वर्ल्ड को जीत लेता, है ना। पूरा वर्ल्ड तो जीत ही लिया था, लेकिन सिकंदर लगभग भारत में आकर के जो मगध वाला क्षेत्र था उसे कांप उठा था। सिकंदर नहीं कांपा था, ये एक्चुअली ये बात गलत है, सिकंदर की सेना ही दुर्बल हो गई थी। सिकंदर का तो कॉन्फिडेंस एकदम आग लगा हुआ था कि नहीं भाई हम तो जीत ही, हम तो हरा ही देंगे एकदम मगध को भी, क्योंकि वो पूरा वर्ल्ड जीत के आया था। तो उसका जो कॉन्फिडेंस का लेवल था वो बहुत हाई था, ठीक ना। लेकिन उसकी सेना बोली अब नहीं होगा, हमको अपने परिवार वगैरह से मिलना है, हमको घर लौटने दीजिए, नहीं तो हम पगला जाएँगे कुछ दिन में, ठीक है। और सिकंदर का जो विश्व विजेता बनने का सपना था वो यहीं पर क्या होता है बाबू, टूट जाता है। सिकंदर के गुरु अरस्तु रहते हैं और अरस्तु को दिया हुआ जो आश्वासन रहता है सिकंदर के द्वारा, वो भी आश्वासन टूट जाता है कि सिकंदर ने अपने गुरु अरस्तु को क्या कहा था, गुरु जी टेंशन मत लीजिए, पूरा का पूरा वर्ल्ड जीत के आपके चरण में रख देंगे, बस आप अपना आशीर्वाद हम पे कायम रखिए। लेकिन क्या करोगे जब दुर्बल सेना ही आपके अंदर रहेंगे तो आप कहाँ से जीत पाओगे, है ना। सिर्फ आशीर्वाद से नहीं होता है ना, लोग जो आपसे जुड़े हुए हैं उनके अंदर भी बल होना चाहिए, शक्तिशाली होना चाहिए, है ना। तो <clears throat> गुरुजी तो आशीर्वाद दिए, लेकिन फिर ये अपना सपना पूरा नहीं कर पाया, क्योंकि सबसे बड़ा गलती सिकंदर का नहीं था। सिकंदर के पास हिम्मत भी था, कॉन्फिडेंस भी था, लेकिन उसकी सैनिक ही क्या पड़ गई बाबू, दुर्बल पड़ गई। इस वजह से वो नहीं जीत पाया पूरा का पूरा विश्व को, ठीक है। और एक चीज याद रखना कि जो विश्व विजेता बनने का सपना देखा था वो अनफॉर्चुनेटली पूरा नहीं हो पाया, किसका, सिकंदर का। और सिकंदर की जो दो टुकड़ी, दो टुकड़ा था, मतलब एक थल सेना, दूसरा जल सेना, स्थल सेना और दूसरा जल सेना, भारत में ही बटा था ये दोनों ही टुकड़ा में सेना, एक स्थल सेना और दूसरा थल सेना। जल मार्ग से जल सेना और स्थल मार्ग से स्थल सेना, ये जो दोनों टुकड़ा बटा हुआ था, स्थल सेना जल सेना, वो कंप्लीट रूप से बंटवारा कहाँ हो चुका था, भारत में ही हो चुका था। और बाबू जब भारत में ही प्लानिंग करा था सिकंदर ने कि किस प्रकार से कैसे आक्रमण करना है, जल के माध्यम से आक्रमण करना है मगध पे, तो भाई हमारा जल सेना तैयार होना चाहिए। स्थल के माध्यम से अगर मगध पहुंचेंगे तो हमारा स्थल सेना एकदम अपने आप में बल रखना चाहिए। तो ये दोनों बंटवारा कहाँ हुआ था, भारत वाले ही क्षेत्र में हुआ था।
लेकिन जानते हो, जल की सेना जल मार्ग से वापस क्या हो गया? जो जल क्षेत्र का सेना था ना, वो जल मार्ग से वापस हो गया यूनान। और स्थल सेना स्थल की मार्ग से वापस हो गया यूनानी। दोनों ही सेना सिकंदर को छोड़ के भाग गए और फिर सिकंदर बचा, सिकंदर बेचारा बच गया अकेला। और फिर ये भी क्या हो गया, वापस हो गया। और जब सिकंदर भारत से लौट रहा था तो वह मतलब जो है ना बाबू, जब ये वापस लौट रहा था तो वापस होने के क्रम में जो कुछ भी क्षेत्र था, जैसे पंजाब वगैरह था, पंजाब को जीता था, उस क्षेत्र को भी अपना समझ लो कि उनका जो प्रियता सेनापति है, जिसका नाम सेलुकस था, जो आप कौन सा मार्ग कर कर रहे थे? सेल्यूकस जल मार्ग का पूरा का पूरा अध्यक्ष था। सेल्यूकस था ना? नहीं, वो तो नेरियाकस था, थोड़ा सा कंफ्यूज है हम खुद रुको। वो तो नेरियाकस था ना, वो स्थल मार्ग का। लेकिन इसका एक बहुत प्रमुख सेनापति था सिकंदर का। सिकंदर का जब इतिहास पढ़ोगे तो उसका एक बहुत प्रमुख सेनापति था जिसका नाम था सेलुकस निकेटर। एकदम बहुत खास राइट हैंड था किसका? सिकंदर का। बोला Seleucus Nicator twenty four into seven Sikandar के लिए खड़ा रहता था। बोलता था ये सैनिक दुर्बल ना होती ना तो धूल चटा के सुता देता किसको? घनानंद को। कोई बड़ा चीज नहीं था घनानंद को पछाड़ना। गुरुदेव हमारा सैनिक ही दुर्बल हो गई, पता नहीं उसको क्या लालसा हो गई कि अपने परिवार से मिलने के लिए वापस चला गया, है ना। क्या ही उसको तलब मचा था परिवार से मिलने के लिए। अगर हमारा सैनिक में अगर दुर्बलता नहीं आता तो महाराज, कौन बोला ये बात? सेना सेनापति सेलुकस निकेटर ने वचन दिया सिकंदर को कि महाराज अगर हमारा से, सेना लोग दुर्बल नहीं होता तो कसम से धूल न चटा दिया होता, धूल न चटा दिया होता किसको? घनानंद को। धूल न चटा दिया होता तो मेरा नाम बेकार है। यही सब बात बोल रहा था आपस में किसको? सेनापति बोल रहे थे सेलुकस निकेटर किसको? सिकंदर को, ठीक है। और जब वापस होने लगे तो बोले सेलुकस निकेटर एक काम करो, तुम जो है ना ये जो भारत वाला जो पंजाब का जो हम जगह जीते हैं तुम उसको देख लो। और आगे चलकर सेलुकस निकेटर के साथ सेलुकस निकेटर को पंजाब वाला क्षेत्र में ही छोड़ दिया, है ना। उसका प्रियतम सेनापति था सेलुकस निकेटर और उसको पंजाब वाला रीजन जो जीता था वो सौंप दिया। और आगे चलकर सेलुकस निकेटर के साथ चंद्रगुप्त मौर्य का भीषण युद्ध लड़ा जाता है, क्योंकि पंजाब के जो रीजन पे किसको छोड़ दिया गया था? सेलुकस निकेटर। बहुत हिम्मतगर जिसको कहते हैं ना बाबू, सेलुकस निकेटर ऐसा वैसा नहीं था सेनापति, बहुत हिम्मतगर था। बोला सिकंदर का एकदम राइट हैंड था, सिकंदर के लिए जान छिड़कता था ये सेलुकस निकेटर। और सेलुकस निकेटर इशारा पर नाचता था सिकंदर का। सिकंदर बोलता था उठो तो उठो, बैठने तो बैठो। उसको दुर्बलता नहीं था, इसके अंदर बहुत ज्यादा मजबूती था, ये डरता वरता नहीं था किसी से। लेकिन सेना ही क्या कहिएगा, जब भाग्य में नहीं रहता है मिलना तो नहीं मिलेगा। वही चीज है, सिकंदर का सेना ही दुर्बल पड़ गया, वक्त पर धोखा दे दिया सेना, है ना।
सब सेना भाग उग गया, कोई सेना स्थल मार्ग से वापस हो गया, कोई सेना जल मार्ग से वापस हो गया। तो बच कौन गया भारत में? तो सिकंदर के साथ सेलुकस निकेटर बच गया। सेलुकस निकेटर को वो पंजाब वाला रीजन को दे दिया, बोला देख रेख करो भाई। आ, सिकंदर बोला ठीक है तब हम भी चलते हैं। और जब सेलुकस निकेटर को पंजाब वाला रीजन संभालने के लिए छोड़ दिया तो स्वाभाविक है कि सेलुकस निकेटर का जो अपना हिम्मत बल था, युद्ध नीति आती थी, उससे वो अपना क्षेत्र को बड़ा करने का प्रयास करेगा। और कल के डेट में चल के आता है चंद्रगुप्त मौर्य, क्योंकि उधर घनानंद को पराजित करके चंद्रगुप्त मौर्य स्वयं मगध का साम्राज्य का राजा बन चुका था। तो अब हम देखेंगे कि बाबू सिकंदर जो है, सिकंदर सिकंदर के भारत आ जाने से, अर्थात यूनान जो है, यूनान के भारत आ जाने से इस भारत में क्या कुछ फर्क पड़ता है। आखिर सिकंदर भारत में आया तो इसमें क्या कुछ फर्क पड़ा? क्या सिकंदर एक साल में अपना कुछ गुण कल्चर भारत में छोड़ा भी था? इस बिंदु को हम देखेंगे। तो सिकंदर ने भारत में दो शहर बसाया, क्योंकि सिकंदर एक साल के लिए भारत भी आया था, एक साल से ऊपर लगभग बीस महीना रहा था। तो सिकंदर ने भारत में दो शहर बसाया। पहला जो शहर था वो निकैया नाम का था, निकैया, ठीक है। और दूसरा का नाम था बाऊ खेफला। ये बाऊ खेफला नाम का दूसरा शहर, पहला शहर निकैया, अब बाऊ खेफला दूसरा शहर। और यहाँ निकैया का मतलब जानते हो क्या होता है? विजेता। निकैया का मतलब विजेता होता है। और निकैया शहर जो है वो पोरस के जीतने के खुशी में बसाया था, है ना। जब वो पोरस से पंजाब वाला जो जगह जीत लिया था तो इस वजह से उसने एक नया शहर बसाया जिसका नाम था निकैया। क्या शहर का नाम था? निकैया। निकैया शहर को बसाया था। पोरस से जब युद्ध जीत लिया था उसी के खुशी में उसने निकैया शहर को बसाया था। और बाऊ खेफला जो शहर था उसके जो प्रिय घोड़ा का नाम था उसके याद में वो बाऊ खेफला शहर को बसाया था, ठीक है। ये दोनों ही शहर सिकंदर ने भारत में बसाया था। और युद्ध के दौरान इस बाऊ खेपला घोड़े की मृत्यु हो गई थी और बाऊ खेपला घोड़े से बहुत प्यार करता था सिकंदर। और जब बाऊ खेपला घोड़ा मर चुका था तो उसके ही नाम पर एक शहर बसाया। ये सब जो शहर, ये सब पंजाब वाला रीजन में पड़ेगा, क्योंकि पोरस से जो पंजाब रीजन छीन लिया था तो उसे सिकंदर का वो अपना हो गया था, बाऊ खेपला नामक शहर बसाया। और देख लो कि दो दो को जो नगर है सिकंदर ने भारत में बसाया था। पहला शहर जो है सिकंदर भारत से बाहर बसाया था, जिसका नाम था, देखो ये दोनों नगर तो सिकंदर ने भारत में ही बसाया था, लेकिन भारत में जो दो शहर बसाया तो उसका नाम तो हम आपको बता दिए। पहला का नाम निकैया और दूसरा का नाम बाऊ खेपला। बाऊ खेपला सिकंदर के घोड़ा का भी नाम था। और निकैया क्या था बाबू? निकैया का मतलब होता है विजेता, अभी जस्ट बताए हैं विजेता। तो इस प्रकार से निकैया और बाऊ खेपला दो शहर सिकंदर ने भारत में ही बसाया था। और आगे चल करके सिकंदर एक शहर और बसाया था जो भारत के सीमा क्षेत्र से बाहर पड़ता था, ठीक है।
अब आप बोलोगे सर उसका क्या नाम है? तो उसका नाम है सिकंदरा। क्या नाम है? सिकंदरा। सिकंदरा नहीं, सिकंदरिया होगा। सिकंदरिया नामक शहर को बसाया था आगे चल करके, जो भारत की सीमा से बाहर था। और बाद में चल करके इस भारत के जो पश्चिम उत्तर वाला भाग पड़ता है, पश्चिम उत्तर बताए थे ना, पश्चिम उत्तर, तो भाग में बहुत ज़्यादा कह लो कि जैसे गांधार शैली, गांधार शैली विकसित हुआ था पश्चिम उत्तर में, वहाँ बहुत सारा बौद्ध धर्म की मूर्ति को बनाने लग, बनाया गया था, क्योंकि बौद्ध धर्म की जो मूर्ति है वो कंप्लीट रूप से गांधार शैली के ही कंसेप्ट पे बनाया जाता है। जो भी कलाकारी है गांधार कलाकारी, गांधार शैली, उसी के कॉन्सेप्ट पे बौद्ध धर्म की मूर्ति को बनाए, बनाया जाने लगा। और अधिकांश मूर्तियाँ जो बौद्ध धर्म की बनाई गई है वो गांधार शैली के ही कॉन्सेप्ट पे बनाई गई है। और यूनान, यूनान के ही वजह से यह गांधार शैली डेवलप हुई है। यदि यूनान हमारे भारत पे आक्रमण नहीं करता तो हमारे भारत में गांधार नाम की कोई शैली पनपती नहीं। और दूसरा शैली मथुरा शैली है, जो आपको जैन धर्म का इतिहास में जो आ, जो आपका चौबीसवें तीर्थंकर थे महावीर स्वामी, उनकी बहुत सारी मूर्तियाँ बनाई गई है मत कौन सा मथुरा शैली से। और मथुरा शैली कोई यूनान ईरान से नहीं आया था बाबू, वो शुद्ध शाकाहारी एकदम अपना भारतीय कला शैली था जो कि मथुरा वाला रीजन में डेवलप हुआ था। और मथुरा रीजन कहाँ पड़ता है? अगर आप भारत का मैप लोगे तो एकदम बीच में, एकदम बीच में मथुरा ये रीजन पड़ता है, तो उस चीज़ से आप अच्छे से समझ सकते हो, ठीक है। और गंधार शैली जो गंधार कलाकारी है वो कंप्लीट रूप से बौद्ध धर्म की मूर्तियाँ बनाने के लिए बहुत ज़्यादा प्रचलित हो चुकी थी। और बौद्ध की मूर्ति तो समझो एकदम धड़ल्ले खूब बिकती थी उस वक्त, क्योंकि बौद्ध का धर्म को प्रैक्टिस करने के लिए लाखों की संख्या में उस वक्त लोग थे। अब धीरे धीरे घटते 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 कम गए हैं। और सनातन धर्म भारत में भी काफ़ी मतलब उन्नत में है, काफ़ी आगे है सनातन धर्म, ठीक है। गांधार शैली में जो भी कलाकारी होती थी वो बहुत सारी ऐसी मूर्तियाँ बनाई गई गांधार शैली के अंदर, जो यूनान के अपोलो देवता है ना, अपोलो एक यूनान के देवता हैं, बहुत फेमस देवता है ये अपोलो। तो अपोलो देवता का चित्र से प्रभाव मतलब प्रभावित होकर के कुछ उस तरह का ही दिखने वाला अपोलो देव, अपोलो देवता का जो चेहरा जिस तरह से दिखता है, उसमें जिस तरह का नक्शे से बनाया जाता था अपोलो देवता की मूर्ति, ठीक उसी तरह से हम लोगों का जो देवता था कुछ उस तरह का ही कॉन्सेप्ट को यूज कर करके हम लोगों का जो बौद्ध धर्म थे और भी कई मूर्ति बनाई जाती थी गंधार शैली से। तो अपोलो देवता का मूर्ति का जो कॉन्सेप्ट था कुछ उस तरह का ही नक्शे पे हम लोगों की मूर्ति को भी ढाली जाती थी, ठीक है। अपोलो जो, अपोलो जो था वो क्या था, अपोलो देवता क्या था ये पहले बोलो। तो अपोलो देवता यूनान के एक देवता थे, बहुत प्रचलित देवता थे, और उसका जैसा मूर्ति बनाया जाता था, उनका जैसा चित्रकारी किया जाता था, उससे ही मिला जुला चित्र हम लोगों का जो बौद्ध मूर्ति था या फिर अन्य जो देवी देवताएं की मूर्ति बनाई गई है गंधार शैली के माध्यम से, उनका हूबहू थोड़ा बहुत मिलता भी था चेहरा, ठीक है।
आगे चल करके चंद्रगुप्त मौर्य जो हैं, चंद्रगुप्त मौर्य आते हैं और चंद्रगुप्त मौर्य को भी अच्छे से समझ में आ गया कि यदि भारत में अगर हम कह लो कि भारत जो भी भारत के लोग हैं, है ना, जितने भी भारतीय लोग हैं, अगर चंद्रगुप्त मौर्य को बात समझ में आया था बहुत आगे चल करके कि जो भी भारत के लोग हैं उनके अंदर यूनिटी नहीं होगी तो आगे चल करके भारत जो है वो विदेशों के चपेट में आ जाएगा, क्योंकि विदेशी आक्रमण इतना ज़्यादा बढ़ गया है। विदेशी आक्रमण अधिकांश उत्तर पश्चिम वाले सीमा क्षेत्र से ही होता था, उधर ही ना गंधार वाला क्षेत्र पड़ता है, क्योंकि उधर घोड़ा दौड़ा के सीधे भारत में घुसा देता था, ना पहाड़ पर चढ़ने का टेंशन, ना समुद्र नांगने का टेंशन, सीधे घोड़ा जमीन टू जमीन घुस जाता था, है ना। तो इस प्रकार से चंद्रगुप्त मौर्य को यह डर सताने लगा कि अगर हमारे भारतीय राजा के बीच में यूनिटी नहीं होगी तो एकाएकी कर कर के सबको ये विदेशी हरा देंगे और हमारा पूरा भारत का साम्राज्य विदेशी के आक्रमण शासन क्षेत्र में चला जाएगा, है ना। और इस प्रकार से चंद्रगुप्त मौर्य ने पश्चिम उत्तर जो सीमा वाला जो भाग था उसको अच्छे से सुरक्षित किया। जैसे ही राजा का प्रभार संभाला चंद्रगुप्त मौर्य, तो सबसे पहले जो आपका उधर पश्चिम उत्तर सीमा क्षेत्र था उसको सबसे पहले ठीक करता है चंद्रगुप्त मौर्य। बोलता है भाई साहब इसको ठीक कर लेंगे तो हम सुरक्षित हो जाएँगे, क्योंकि फिर पहाड़ नांगना और समुद्र नांगना ये दोनों बहुत टफ काम होता है। अन्य राजा के लिए सोच सो, मतलब वो सोचेंगे तभी नांगेंगे, और यहाँ कुछ नहीं होता है। सुबह नाश्ता करते हैं, शाम में घोड़ा लेके दौड़ जाते हैं आक्रमण करने, बिना प्लानिंगों का आक्रमण कर देते हैं। तो सबसे पहले हमको क्या करना है, उत्तर उत्तर पश्चिम वाला जो सीमा क्षेत्र है भारत का, उसको सबसे पहले वहाँ पे अपना सुरक्षा को क्या करना है, मजबूत करना है। तो चंद्रगुप्त मौर्य राजा बनते ही सबसे पहले अपना जो सुरक्षा जो है बहुत ज़्यादा मजबूत करते हैं। कहाँ पे, उत्तर पश्चिम सीमा क्षेत्र पे जाकर के अपना सुरक्षा को क्या करते हैं बाबू, बहुत ज़्यादा मजबूत करते हैं, सुरक्षित कर देते हैं और बहुत ज़्यादा सैनिक को वहाँ पे तैनात कर दिया जाता है रक्षा के लिए। और यदि विदेशी के मन में हल्का सा भी हिम्मत आए इधर घुसने का, तो हमारा सैनिक उसको रोक दे, ठीक है। और विदेशी विदेशी राजा के मन में ऐसा हिम्मत होना ही नहीं चाहिए कि इधर से ही वो आए, क्योंकि दुश्मन देश से जब आएँगे उत्तर पश्चिम वाले रास्ता से, तो यहाँ हमारे सैनिक उसको धूल चटा देगी। हमारे सैनिक ट्वेंटी फोर इंटू सेवन यहाँ पे रक्षा करेगी इस सीमा क्षेत्र का, और उस सीमा क्षेत्र को काफ़ी मजबूत किया गया किसके द्वारा, चंद्रगुप्त के द्वारा। और जो सैनिक थे, जब भी उधर से कुछ आक्रमण होना स्टार्ट होता था, तो जो चंद्रगुप्त मौर्य के सैनिक थे, वीर सैनिक सब, उसको तुरंत वहीं पर धूल चटा देते थे, लड़ाई करके उधरे सुधरे भगा देते थे। समझो कि आपके आपके घर के गेट पे एक सेना खड़ा हो गया और हमारा घर पूरा का पूरा भारत है, है ना। उत्तर पश्चिम वाला क्षेत्र पे पूरा गजागज सेना का एकदम जुटाव भरा रहता था, और वो सभी सेना किसके रहते थे, चंद्रगुप्त मौर्य के सेना रहते थे, ठीक है।
और वह भारत में ना एक यूनिटी लाने का बहुत ज़्यादा प्रयास किया। यूनिटी का हिंदी एकीकरण होता है। क्या होता है बाबू? एकीकरण। मतलब इनका कहना था कि यूनिटी में बहुत दम होता है। यदि एक दतमन को अपने हाथ से तोड़ोगे तो टूट जाएगा और दस दतमन को अगर मिला के तोड़ना चाहोगे तो फिर तोड़ना बहुत मुश्किल हो जाएगा। यही वाला कॉन्सेप्ट कौन अपना लिए? चंद्रगुप्त मौर्य अपना लिए और बोले कि हम अपने शासन क्षेत्र में सबसे पहला मेरा जो एक्शन होगा प्रभार संभालने के बाद तो मेरा उत्तर पश्चिम सीमा क्षेत्र को एकदम मज़बूत करना प्रशासनिक ढांचे से, और दूसरा कि जो हमारा भारत के राजा लोग में यूनिटी नहीं है तो यूनिटी का, यूनिटी को भी थोड़ा सा कायम करना, लोगों और अन्य राजा को समझाना कि भाई आप लोग आपस में लड़ाई मत करिए, सब लोग मिल के रहिए और हम सब मिल करके विदेशी पे आक्रमण करेंगे। हम भारत हम भारतवासी ही इस यूरान, यूनानियों को, इस ईरानियों को और भी जो अन्य मंगोलिया से आक्रमण होता था, जो भी मध्य एशिया के अन्य जो भी देश थे उससे आक्रमण होता था, सबको पीछे ढकेलने में सफल होंगे। ठीक है, ये सभी काम कौन स्टार्ट कर दिए? चंद्रगुप्त मौर्य स्टार्ट कर दिए। और यूनान का जो भारत पे आक्रमण करने का जो प्रभाव था, यूनिटी डेवलप करने के कारण बहुत ज़्यादा घट चुका था, ठीक ना। यूनान के साथ जो भारत का व्यापार संबंध जो बढ़ चुका था, वो कब बढ़ा था बाबू? सिकंदर जब थे भारत में एक साल के लिए जब सिकंदर आए थे तो वो कहे थे कि जाके अपना माल क्यों नहीं बेचते हो, यहाँ का माल यूनान ईरान वाले क्षेत्र में जाके बेचा करो और उधर का माल जो है इधर लाया करो। तो सिकंदर से जो रिलेटेड अभी जो हम जितने भी जानकारी हमको मिली है, ये सब जो यूनानी के जो लेखक हैं उनके दी गई पुस्तक से मिलती है, ठीक है। और सिकंदर के साथ भारत में आए थे कौन? जल सेनापति निर्याकस, बताए थे ना, वे जल सेनापति थे निर्याकस। और निर्याकस ने अपने बुक में लिखा है कि सिकंदर के अबाउट बहुत कुछ लिख डाला। निर्याकस एक बहुत बड़े राइटर भी थे और वो जल सेनापति भी थे। और निर्याकस ने बहुत सारा कुछ सिकंदर के बारे में लिखा है। आज उनके ही लिखा गया पुस्तक को हम लोग पढ़ के बहुत ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर रहे हैं। और सिकंदर के साथ जो आपका एक और था कि जिसका नाम थोड़ा भूल रहे हैं, आ, थोड़ा सा मतलब सोचना पड़ेगा। सिकंदर के साथ एक और कोई आए थे, ठीक ना, एक और लेखक ही थे, उसका नाम ही हम भूल रहे हैं, क्या नाम था कि सिक्ट्रियस करके कुछ नाम था, मतलब थोड़ा गूगल कर लेना आप लोग क्योंकि अभी मेरे पास नाम नहीं है, लेकिन कुछ सिक्ट्रियस करके नाम था, सिक्टेरियस, है ना। और ये भी सिकंदर के साथ आए थे और यह भी एक बहुत महान लेखक थे। और इन्होंने अपनी पुस्तक आ, इन्होंने एक पुस्तक लिखा था अस्टी अस अस्टियो ब्यूलस, अस्टिब्यूलस नाम का एक पुस्तक लिखा था। किसने?
सिक्टेरियस ने सिक्टेरियस ने, आने सिक्टेरियस ने एक अस्टिब्यूलस नाम का पुस्तक लिखा था और ये अस्टिब्यूलस पुस्तक को पढ़ करके भी सिकंदर की बहुत ज़्यादा जानकारी प्राप्त होती है। किनके द्वारा लिखा गया था? तो सिक्ट्रियस के द्वारा लिखा गया था, ऑने सिक्ट्रियस, ठीक है, नाम पूरा है और गूगल करके देख लेना कि क्या एक्चुअली मतलब इसमें शुद्धिकरण हो सकता है। और अस्टिब्यूलस पुस्तक में भी सिकंदर की बहुत ज़्यादा जानकारी मिलती है। और एक और लेखक थे जिसका नाम था जो सिकंदर के साथ भारत आए थे, एक और लेखक थे, ठीक है, दो तीन लेखक आए थे और सभी जितने भी लेखक आए थे सिकंदर के साथ भारत पे, तो भारत पे जो भी अभियान हुआ, युद्ध हुआ, हर चीज़ की एक एक जानकारी सिकंदर के लेखक ने अपने पुस्तक में लिख डाला है। और भारत की इतिहास की भी बहुत सारी जानकारी उन्होंने अपने पुस्तक में डाला है कि उस वक्त का जो भारत था, मतलब उस इस मतलब जो ईसा पूर्व का समय चल रहा था, है ना, कितना ईसा पूर्व का समय चल रहा था, सिकंदर कब आया था भारत में, आप लोगों को कोई आइडिया है? कमेंट करो या फिर बोलो कितना ईसा पूर्व में आया था सिकंदर। लगभग 300 बताए थे ना, 327 ईसा पूर्व में वो चला था यूनान से और 326 ईसा पूर्व में भारत पहुंचा था, फिर 325 ईसा पूर्व में वह पुनः वापस लौट गया और 323 ईसा पूर्व में बेबीलोन नामक शहर में सिकंदर की मृत्यु हो गई। पूरा का पूरा चीजें भाई कहानी के रूप में याद रखो, आप जितना बार मेरा लेक्चर सुनोगे उतना बढ़िया आपका चीजें हो जाएगा, ठीक है। और हम आपसे प्रॉमिस करते हैं, यदि आप हमारा लेक्चर को बार बार सुन के रट लेते हो चीजें, तो एग्जाम में बिना लिखावट प्रैक्टिस का भी एग्जाम में बढ़िया लिख डालोगे, क्योंकि नॉलेज आपके दिमाग में जितना ज़्यादा भरा रहेगा हाथ उतना ही तेजी मेंस के कॉपी में चलेगा। और ये सब जानकारी आपको रखना बहुत ज़रूरी है, मेंस में लिखने के लिए एकदम रिवीजन सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। प्रीलिम्स में भी बहुत काम आती है लेक्चर पढ़ा हुआ, प्रीलिम्स के ही दृष्टिकोण में आजकल बीपीएससी जो है अंडरस्टैंडिंग बेस्ड सवाल बहुत ज़्यादा पूछ रहा है, तो प्रीलिम्स में भी आपको अंडरस्टैंडिंग बेस्ड क्वेश्चन बनाने के लिए पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए, तभी आप बना पाओगे, ठीक ना। और हम जितना स्पीड बोलते हैं तो मेरा रिवीजन कई बार है, ऐसे नहीं बोलते हैं, ठीक है। एक चीज़ याद रखो कि बाबू सिकंदर जो सिकंदर है, है ना, आ, सिकंदर के साथ बहुत सारे लेखक भारत आए थे और भारत में क्या कुछ उस वक्त घटना घट रही थी, क्या कुछ जो भी अभियान हुआ था वो सब तो लिखे ही, और साथ ही साथ उस वक्त भारत का कल्चर कैसा रहा था, भारत के राजा क्या करते थे आपस में, कितना राजा आपस में लड़ाई कर लिए थे, कौन कौन सा यूनिटी बनाए थे, क्या कुछ हुआ था, हर कुछ वो अपने यूनानी जो भी ग्रंथ है उसमें लिख डाले। और यूनानी के वजह से भारतीय इतिहास जो है, भारत के जो भी इतिहासकार हैं, वो एक बहुत उनको मदद मिलती है भारत के बारे में जानकारी लेने के लिए, क्योंकि हमारे भारत में उस तरह का ना मतलब लोग लिखते नहीं थे उस वक्त, मतलब इतिहास का बुक तो बनाते थे लेकिन उसमें उतना दिलचस्पी नहीं रखते थे। बहुत कम ही लोग भारतीय इतिहासकार के रूप में उस वक्त देखने को मिले। तो हमारा जो आज प्रेजेंट के रूप में जो भारतीय इतिहासकार हैं वो यूनान के जो पुस्तक हैं उसको पढ़ पढ़ के भारत के विषय में बहुत ज़्यादा जानकारी प्राप्त करते हैं, क्योंकि सिकंदर के साथ कुछ अलग-अलग इतिहासकार भारत आए थे जो कि कंप्लीट रूप से वो अपने पुस्तक में हमारा भारतीय कल्चर को भी लिखा और उस वक्त सिकंदर किस पे किस पे आक्रमण किया, क्या कुछ युद्ध हुआ, हर युद्ध के बारे में वो सब अपने पुस्तक में लिखा। तो हम उनके पुस्तक को पढ़ करके भी आज हम जानकारी बहुत ज़्यादा कलेक्ट कर लिए हैं और हम अपना इतिहास को, अपने कंट्री को अच्छे से समझ पा रहे हैं, ठीक है। लिखा किसी के द्वारा गया था लेकिन समझ तो आज हम लोग रहे हैं ना अपना कल्चर को। हम लोगों को बहुत मदद मिल जाती है उनके उनके मतलब जो यूनान यूनानियों के पुस्तक वगैरह पढ़ करके, है ना। और इतिहास में जो एक्यूरेट डेट का बाबू पता नहीं चलता है, बहुत सारा बच्चा बच्चियाँ कंफ्यूज रहते हैं कि एक्यूरेट डेट कौन सा राजा कब आए थे नहीं आए थे। तो अलग-अलग इतिहासकार आते हैं बाबू, अपना अपना मत दे के चले जाते हैं। तो इसमें कोई डरने का बात नहीं है, इसमें आपको थोड़ा सा समझदारी से काम लेना है, क्योंकि अलग-अलग इतिहासकार अपना अपना मत देते हैं। कोई उस कंट्री का पुस्तक पढ़ लेते हैं, कोई पड़ोसी देश का इतिहास का पुस्तक पढ़ लेते हैं, कोई भारत में छपा हुआ इतिहास का पुस्तक पढ़ लेते हैं। तो डेट में फ्लक्चुएशन आते ही रहता है, तो इस चीज़ से आपको घबराना डरना नहीं है। जो जो चीज़ आपका एनसीईआरटी बुक फॉलो कर रहा है, जो जो चीज़ एनसीईआरटी लाइन में लिखा हुआ है, उसको ही, उसको उसके अकॉर्डिंग ही अपना तैयारी को आप मजबूत करो। और हम आपसे प्रॉमिस करते हैं सिक्स टू ट्वेल्व एनसीईआरटी से बाहर क्वेश्चन कभी नहीं पूछा जाता है, चाहे वो आईएएस का एग्जाम हो, चाहे वो प्रोफेसर का एग्जाम हो, कोई भी एग्जाम हो, सब की क्वेश्चन यहीं से आएंगे। इतना ही पढ़ना है, बहुत ज़्यादा हम लोगों को पढ़ना नहीं है, थोड़ा ही पढ़ना है, लेकिन उसको बार बार पढ़ना है, बार बार पढ़ना है, बार बार पढ़ना है। जितना ज़्यादा आप रिवीजन करोगे उतना चीज़ें आपका मजबूत होते चली जाएगी, ठीक है। और मेंस में हाथ रुकेगी ही नहीं, एकदम बढ़िया से प्रेजेंट करोगे, ठीक है। आपको लगता है कि मेरा जो ईरानी यूनानी ये लगभग दो वीडियो में हमने आपको पढ़ाया और आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। और हम सोच रहे हैं कि ये लगभग कितना मिनट का वीडियो, छत्तीस सैंतीस मिनट का वीडियो हो गया है। कल हम लाते हैं मौर्य वंश पे इतिहास, जो कि कंप्लीट रूप से 322 ईसा पूर्व से लेकर के एक सौ पचासी ईसा पूर्व तक भारत के गद्दी पे राज करता है, है ना। मतलब कह लो कि हर्यक, शिशुनाग और नंद वंश के पतन के बाद यदि कोई बहुत महत्वपूर्ण वंश भारत के गद्दी पे आया है तो उसका नाम ही मौर्य वंश है। और मौर्य वंश के बारे में हम पूरा डिटेल्स में पढ़ेंगे, किस प्रकार से घनानंद को धक्का मार के भगाते हैं चंद्रगुप्त मौर्य, किस प्रकार से युद्ध करते हैं चंद्रगुप्त मौर्य, किस प्रकार से हमारा जो चाणक्य पंडित होते हैं, विष्णुगुप्त होते हैं, चंद्रगुप्त मौर्य का सहारा लेकर के घनानंद को कंप्लीट रूप से घुटना टेकवा देते हैं।
एक एक बिंदु को एक एक पॉइंट को हम अपने नेक्स्ट वीडियो में डालेंगे और हम अच्छे से मौर्य वंश का इतिहास को पूरा डिटेल से पढ़ेंगे और मौर्य वंश में क्या कुछ राजनीतिक जीवन, क्या कुछ आर्थिक जीवन, मौर्य वंश का सामाजिक जीवन, सब कुछ डिटेल से जानेंगे और हमको मौर्य वंश से भी एक भी सवाल नहीं छूटेगा, ठीक है? और जो प्राचीन भारतीय इतिहास का जो आपका सीरीज़ चल रहा है, ये चलते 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 आधुनिक भारत का इतिहास पे पहुँच जाएगा और जब हम आधुनिक इतिहास को भी पूरा पढ़ जाएँगे तो हम आपका लगभग मध्यकालीन भारत की इतिहास खत्म कर दिए हैं, पूरा प्राचीन भारतीय इतिहास खत्म कर देंगे। फिर आपका आएगा आधुनिक भारत का इतिहास, तो आधुनिक आधुनिक भारत का इतिहास खत्म हो जाएगा तो फिर सीधे चले जाएँगे पॉलिटिकल साइंस पे, ठीक है? आप टेंशन मत लो, आप हमारे साथ जुड़े रहो, आपका तैयारी कराने का पूरा का पूरा जो भी ठीका है वो हम ले लिए हैं, पूरा आप हम पे डिपेंड हो जाओ। आपके लिए हमको जितना ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करना होगा हम करेंगे, लेकिन आप आगे बढ़ो, आप रिजल्ट ला के दिखाओ और आपके एक रिजल्ट से हमको बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमारे वीडियो को बार बार सुना करो। जय हिंद, जय भारत।